क्याइस वेलकम टू लीनेक्स बैसिक कमांड सीरीज और यह एपिसोड थाटीफोर्थ और बेसिकलिए आज के वीडियो में हम बात करने माले है कि हाव टू रन मल्टिपल टर्मिनल्स कमांड सो जब भी हम अपने लीनेक्स टर्मिनल में कोई कमांड एक्जिक्यूट कराते हैं तो हमें उसका और पूट देखने को मिल जाता लगिन कभी ऐसा भी होता है कि हमें वन बाई वन करके मल्टिपल कमांड रन करने होते हैं किसी टास्क को परफॉर्म करने के लिए ऐसे में हम क् कमांड को एक साथ टर्मिनल में रन कर सकते हैं कैसे तो चलिए उसी बार में बात करते हैं सो यू कैन रन मल्टिपल ट्रमिनल कमांड सिक्वेंशियली बाई सेप्रेटिंग देम विटे सेमी कॉलन डबल एंपर सेंड एंड यूजिंग डबल पाइप तो एक्जिक्यूट त और यह डबल पाइप का इस्तामाल करके हम अपने टर्मिनल में मल्टिपल कमांड एक्जिक्यूट करा सकते हैं ओके सो इसे बेंफिट यह है कि यह जो सेप्रेटर हैं बैसे कली यह आपके लोगिकल हैं तो किस तरीकी से काम करते हैं चलिए पर में जानते हैं तो क्या होगा पहली एक्जिक्यूट होगी उस बात यह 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 एक् कमांड execute हो जाएगे चाहिए अगर कोई आप कमांड गलतली देते हो फरक्जामपल यह जो कमांड है कमांड टू मैंने इसको क्या किया मैंने यह पर रॉंग कमांड लिख दिया ओके जिसे कोई मतलब नहीं है तो पहली कमांड रन करेगी दूसरी रन नहीं करेगी तीस बाली अल्टी कमांड विल्टीक्यूटे सिक्वेंशली वाल मोई बनी तीनों एक्सक्यूट होंगी अब तो नेक्स्ट है जो कि है डबल अम परसंट साइन इन डिसको आप एड एंड बहुत सकते हो यूँज डबल अम परसंट्स टू रन मैल्टीपल कमांड ओके इसको भी हम मैं कमांड रन करने के लिए इस्तमाल में लेते हैं बड़े सब्सक्वेंट्स कमांड विल ओनली इसक्यूट इप प्रिसेदिंग वन सक्सीड रिटन एंड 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 एस्टेटस अप जीडो सो इसका क्या मतलब है मैं आपो लिखाता हूं एग्जम्पल के लिए ओके हमारे पास तीन कमांड है कमांड वन फिर हमने दिया एंड एंड का साइन कमांड टू फिर एंड एंड का साइन फिर कमांड करी अब मालों यह जो हमारी कमांड है सेकंड कमांड यह रॉंग कमांड हमने लिख दी जिसा कोई मतलब नहीं है तीसी कमांड है जो है करेट क command okay तो पहला जो command है command one यह execute हो जाएगा क्योंकि यह सही command है लेकिन दूसरा command है जो वह लिख रखा है बिल्कुल गलत इस अब कोई मतलब नहीं है कोई command है है ही हम आप आसे टाइप करेगे कुछ भी यह execute नहीं करेगा लेकिन अगर यह execute नहीं करेगा ठीक है तो आगे वाली command तो थार कमांड है वो सही भी होगी तो भी execute नहीं करेगी यह automatic cancel हो जाएगी यह इसमें command 1 command 2 command 3 में क्या होगा सिब command 1 करेगा क्योंकि command 2 हमने गलत रखी है और command 3 सही भी है तो भी execute नहीं होगा कि किसी पिछल कमांड जो है वो गलत है ओके तो हम and and sign के इस्तिमाल करके यह चीज़े का सकते हैं तो बिसे यह सारी चीज़े क्या होते हैं लोजिकल होती हैं okay next है और लास्ट है using double pipe you can use the double pipe to run multiple commands but when any command will execute then others will not execute यह पिछे पाल के ठीक opposite है okay example के लिए हमारे पास तीन command है command 1 फिर double pipe का sign फिर command 2 double pipe का sign और command 3 okay so इसमें क्या है if command 1 execute then command 2 and command 3 will not execute यह पीजे बिल्कुल उल्टा है अगर आप double pipe का sign देखे multiple command रखताने करतों टर्मिनल पे तो माली चे command 1 हमारी सही है कि क्या command 2 भी सही है command 3 भी हमने सही लिक रखी है लेकिन अगर command 1 execute हो गई जो कि होगी ही क्योंकि हमने सही command रखी है तो बाकी का आगे वाला अगर गलत भी है तो वह execute नहीं होगा क्योंकि पिछली बाली command क्या है execute हो गई है command 1 जो है वो हमने गलत लिक रखा है सही है और नहीं होगी क्यों क्योंकि पीछले परी कमांड एक्जिट हो चुकी है तो इस तर्केस आप इन तीनों साइंग के इस्तिमाल करके मल्टिबल्स कमांड अपने लिनेक्स टर्मिलर पे रांग कर सकते हो अब हम चलते हैं लैब में यहां पर आपको डिटेल में चीज़े लिखात से में पर चला कि हम अब हमारी वर्किंग्ग्ट्री क्या है कहां में काम कर रहे हैं हुए क्या पर चला मैं कौन हूं मारे यूजर ने क्या है तो इलस पीड़ो डि हो एमाई ओके सो अगह मैं लिखां लिएस सेमी कॉलन pwd space semicolon and who am i. हमने multiple commands इंटर कर गए पहे हम करते हैं एंटर पहला command alias यहाँ पर execute हुआ second pwd इसका output यह रहा third command इसका output यह रहा अगरे हिसमें गलत command कुछ लिख देते हैं जैसे कि हमें न हुए माई को लिख देया इमरान तो आप देखो किनो command execute हुई और इमरान ना में कोई command नहीं है तो इसका output आगे command not found तो basically अगर आप इस्तिमाल करते हो semicolon तो आपके सारी commands one by one करके execute हो जाते हैं चाहे वो गलतर है चाहे हैं कि सही ओके so next time double i am present sign तो हम लिखते हैं basically alias end end pwd space end end who am i हम करते हैं enter तो हमारी तीनों command execute हो गई so इसका logic है जैस मैंना को पताया था कोई command wrong होती है तो उसके आगे वाले execute नहीं हो गई तो मैं आप क्या करता हूँ जो pwd command है इसको मैं लिख दा हूँ अपना नाम ओके यह मैं लिख दिया पहले command सही है दूसरी wrong है तीसरी सही है ठीक है हम करते है enter so ls command यहां प्रग्स गीट हो गई output आ गया इमरान command इमरान command not found इसलिए who am i command नहीं चली जैसे ही कोई command गलत होती है उसका आगे वाली automatic चलना बंद हो जाते हैं आप multiple command गीट सकते हैं सिर्थी नहीं जितने चाहते हैं रख सकते हैं तो यह हुए end अहम जो लास्ट है वह बात करते हैं जिसको बोलते हैं double pipe तो हम लिखते हैं बिजगी same command so ls double pipe pwd double pipe who am i इसका logic क्या है logic यह है कि जैसे ही कोई command execute होगी others will not execute ठीक है तो हम इंटर करते हैं क्या वाट कुट आया ls ls command execute हो गई तो pwd command और who am i command execute नहीं होई क्योंकि हमारी पहली command run कर गई अब हम क्या करते हैं जोड़ा अब मैंने ls को कर देता हूँ मैं basically अपना नाम जो की कोई command नहीं है pwd command क्या है सही command है यानि इसमें कौन command चलेगी एक pwd run कर जाएगी और यह तीसरी पर दिलाट वाली है वो execute नहीं होगी हम करते हैं enter इमरान command not found ओके दूसरी command पर गया यह execute होगी क्योंकि यह सही command थी तो तीसरी क्या है गरत command है बिल्गोल नहीं command है बिल्गोल सही command है इसरी एक्जेक्यूट नहीं हुई यानि कि जैसे ही कोई command आपके execute होता है others will not execute यह बैसकली आप इस पीनों साइन के इस्तमाल करके टर्मिन अपने multiple Linux command को run कर सकते हैं और यह logical है तो आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं तो गाइस बस आज के लिए उमेद दोस्तों आपको वीडियो पसंद आवगा तो अगर आप यह वीडियो पसंद रखे इस वीडियो को लाइक किजिए अपने दोस्तों साइस शेयर किजिए कोई सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल पर पहली बड़ आ रहे हैं तो चलाएं को सब्सक्राइब किजिए साइस बेले कर नको प्रेस किजिए क्योंकि मैं आपके लिए मैंसा ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो से लेके आते रहता हूं तो गाइस मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक केर और गुट बाई